बुरा फंस गई बीजेपी सांसद Menika Gandhi, इस्कॉन ने थमा दिया सौ करोड़ का नोटिस। Menika Gandhi पर हिन्दुओं की आस्था का मजाक बनाने का आरोप। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी सनातन धर्म को लेकर बड़ी बड़ी बातें करती है, लेकिन दूसरी तरफ उनकी ही पार्टी की सांसद ने ऐसा बयान दिया है जिससे सनातन धर्म को मानने वालों की भावनाएं आहत हुई हैं और इसके चलते भाजपा सांसद को 100 करोड़ का मानहानि नोटिस भी थमा दिया गया। बीजेपी सांसद Menika Gandhi ने हाल ही में international society for Krishna consciousness यानी कि इस्कॉन पर कई गंभीर आरोप लगाए थे। इस्कॉन ने इन आरोपों को निराधार बताते हुए Menika Gandhi को 100 करोड़ रुपए का मानहानि नोटिस भेजा है। दरअसल इस मामले की शुरुआत तब हुई जब नवंबर 2022 में एक संगीता नाम की महिला एक घायल विदेशी बछड़े को अनंतपुर इस्कॉन गौशाला में छोड़कर जाती है। घायल बछड़ा संक्रामक रोग से ग्रसित था, इसलिए गौशाला की तरफ से 15 दिनों तक बछड़े का इलाज किया गया। जब बछड़ा ठीक हो गया तो महिला को उसे ले जाने के लिए कहा गया, लेकिन महिला वहां नहीं गई। हालांकि एक बछड़ा वहां से गायब हो गया, जिसके बाद महिला ने गौशाला पर आरोप लगाया कि बछड़े को कसाई खाने में बेच दिया गया है। इस मामले की शिकायत संगीता ने पुलिस में भी की, जिसकी जांच के बाद पुलिस ने गौशाला को क्लीन चिट दे दिया। इसके बाद महिला ने केंद्रीय मंत्री Menika Gandhi को चिट्ठी लिखी। Menika Gandhi ने इस बाबत अनंतपुर इस्कॉन के अध्यक्ष दामोदर गौरंग दास से बात कर मामले की पूछताछ की। गौशाला द्वारा ईमेल के जरिए Menika Gandhi के सभी आरोपों का जवाब दिया गया। गौशाला ने बताया कि हमारे यहाँ गायों को बांध कर नहीं रखा जाता। संगीता द्वारा लाया गया बछड़ा भी नहीं बांधा गया था, इसलिए वो भाग गया था। इस मामले पर Menika Gandhi का हवाला देते हुए इस्कॉन हेडक्वार्टर ने गौशाला से सफाई मांगी। गौशाला द्वारा सभी आरोपों का जवाब दिया गया। इसके बाद जुलाई 2022 में Menika Gandhi ने दोबारा संगीन आरोप लगाते हुए गौशाला को मेल भेजा। इसके बाद एक इंटरव्यू में उन्होंने इस्कॉन का नाम लेते हुए कई तरह के गंभीर आरोप लगाए हैं। दरअसल हाल ही में सोशल मीडिया पर Menika Gandhi का एक वीडियो वायरल हुआ था। इसमें उन्होंने इस्कॉन पर कसाईयों को गाय बेचने का बेहद संगीन आरोप लगाया था। इतना ही नहीं, उन्होंने इस्कॉन को देश की सबसे बड़ी धोखेबाज संस्था बताया था। Menika Gandhi वीडियो में कहती नजर आ रही है, इस्कॉन गौशालाएं स्थापित करता है और इसके लिए सरकार से जमीन का बड़ा टुकड़ा लेता है और असीमित लाभ भी कमाता है। उन्होंने दावा किया था कि वे हाल ही में आंध्र प्रदेश में इस्कॉन अनंतपुर गौशाला का दौरा करने पहुंची थी। वहां एक भी गाय अच्छी स्थिति में नहीं थी। उन्होंने कहा था कि गौशाला में कोई बछड़ा नहीं था, जिसका मतलब है कि सभी को बेच दिया गया। Menika Gandhi आगे कहती हैं कि इस्कॉन अपनी सारी गाय कसाईयों को बेच रहा है। इस तरह का काम उनसे ज्यादा कोई और नहीं करता है। ये वही लोग हैं जो सड़क पर हरे राम हरे कृष्णा का जाप करते हुए घूमते हैं और कहते हैं कि उनका पूरा जीवन दूध पर निर्भर है। इस्कॉन ने Menika Gandhi के आरोपों को झूठा और निराधार बताया है। संस्था की तरफ से कहा गया है कि पूर्व केंद्रीय मंत्री के बयानों से वो हैरान हैं। इस्कॉन के राष्ट्रीय प्रवक्ता युधिष्ठिर गोविंदा दास ने एक बयान में कहा है कि इस्कॉन ने दुनिया के कई हिस्सों में गाय संरक्षण का बीड़ा उठाया है, खास तौर पर ऐसे इलाकों में जहां गौमांस लोगों का मुख्य आहार है। इस्कॉन के युधिष्ठिर गोविंदा दास ने कहा था कि वर्तमान में इस्कॉन की गौशाला में जो गाय हैं उनमें से ज्यादातर को त्याग दिए जाने या घायल होने के बाद लाया गया है।
कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें हत्या से बचाए जाने के बाद हमारे पास लाया गया है। इस्कॉन की तरफ से Menika Gandhi के आरोपों पर जवाब देते हुए बताया गया है कि Menika Gandhi कभी गौशाला में आई ही नहीं है। इस्कॉन कोलकाता के उपाध्यक्ष राधा रमण दास ने कहा है कि इस्कॉन के भक्त समर्थक इन अपमानजनक, निंदनीय और दुर्भावनापूर्ण आरोपों से बहुत दुखी हैं। हम इस्कॉन के खिलाफ भ्रामक प्रचार के खिलाफ न्याय के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। वहीं दोस्तों, Menika Gandhi के बयान को लेकर सोशल मीडिया पर भी लोग तरह-तरह के सवाल कर रहे हैं। एक यूजर ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि बड़बोली Menika Gandhi ने सपने में नहीं सोचा होगा कि इस्कॉन उनके बयान को यूं पकड़ लेगा और उन पर 100 करोड़ का मानहानि केस कर दिया है। अब बताएं Menika Gandhi के इस्कॉन ने कसाईयों को गाय कब और कहां बेची थी? इस्कॉन का जबरदस्त पलटवार। सागर कुमार नाम के यूजर ने लिखा है कि शर्म करो Menika Gandhi जी, बिना सर पैर के आपने जो इस्कॉन पर गंभीर आरोप लगाए हैं, देश का करोड़ों सनातनी इस्कॉन के साथ खड़ा है। दोस्तों, इस तरह के तमाम ट्वीट सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। लोगों का ये कहना है कि Menika Gandhi के बयान से सनातन धर्म को मानने वालों की भावनाएं आहत हुई हैं। हालांकि दोस्तों, Menika Gandhi के इस बयान पर आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नमस्कार।